बॉलिवूड अभीनेता मिताब बच्चन और उनका परिवार मुश्किल में फस सकता है जिहाद बॉलिवूड एक्ट्रेस एश्वरर राय दिली के लोक नायक भवन में एडी के सामने पेश होंगी दुनिया के बहुत चर्चेत पनामा पेपर्स मामले में ये पेशी हो रही है यही नहीं सूत्रों के मताबे के इस केस में जल्धी अमिताब बच्चन को भी समन भेज़ा जा सकता है बताय जा रहा है कि एडी के अधिकारियों ने अश्वरिया से होने वाले सवालों की लिस्ट पहले से ही तयार कर ली है एडी के अधिकारी ने कहा कि हमने उन्हें 20 दिसंबर के लिए तलग किया है अभी तक हमें उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं मिला है समन उनके मुंबई इस्तेत आवास पर भीजा गया था गर वो जाँच में शामिल नहीं होती है तो एडी आगे की कानूनी कारवाई के बारे में सोचे गा अधिकारी ने कहा कि वो भविशे की कारवाई तै करने के लिए भी विशेशगों से कानूनी राय ले सकते हैं ये पहली बार नहीं हुआ है जब अमिनेत्री को मामले में समन भेजा गया हो इससे पहले भी उन्होंने उन्हें दो मौके पर तलब किया गया था हाला कि वो जाच में शामिल नखी कोई से पहले 9 नमबर को एश्वडिया को मामले में गवाई दर्ज कराने के लिए तलब किया गया था एक महीने पहले आविशेक बच्चन भी एडी कारयाले पहुँचे थे वो कुछ दस्तवेज भी एडी अधिकारियों को सौप चुके हैं ऐसे में एडी ने इस मामले में मनी लॉन्डरिंग का ये मामला दर्ज किया है रिशिकेश में पशू लोक विस्थापित कॉलोनी में कोट ने बहु मनजिला इमारतों के निर्मान पर रोक लगाई है फिर भी भू माफिया लगातार बहु मनजिला इमारतों का निर्मान करने में लगे हैं होसले इतने बुलंद हैं कि एक दो नहीं बलकि दरजुनों बहु मंजिल अइमारतों को निर्मान वर्तमान समय में चल रहा है जिम्मेदार महकमा कोट के आदेशों का पालन करने की जगा अपनी दलीले पेश कर कारवाई करने से पीछे हटता दिखाई दे रहा है दरसल पशू लोक विस्तापित कॉलोनी में क्रिशी भूमी को अलग-अलग दामों में भूमापियाओं ने खरीद लिया है चोटे-चोटे प्लोट पर बड़ी-बड़ी मारतों का निर्मान किया जा रहा है